नमस्कार दोस्तों दोस्तों इंडिया का first indigenously built home grown aircraft carrier आज फाइनली indian navy में कमीशन कर लिया गया है और इसकी इस इवेंट पे हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब नरेंद्र मोदी जी भी वहां पर मौजूद थे। ये आर्टिकल देखिए, रात का आर्टिकल है इंडियन एक्सप्रेस का, पीएम टू कमीशन INS Vikrant, और साथ में एक चीज और अनवील करी उन्होंने, and that is naval ensign called as Nishan. ये नेवल एनसाइन क्या होता है मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, पर चलिए अभी फिलहाल यहां पर मैं आपको INS Vikrant की सारी फीचर्स के बारे में बताता हूं, ठीक है। ये आप देखिए इंडियन एनडीटीवी का भी आर्टिकल यहां पर है, INS Vikrant which is India's first indigenously built aircraft carrier, उसको आज कमीशन कर लिया गया है। समझते हैं बेसिक से पहले ये कि aircraft carrier होते क्या हैं। देखिए aircraft carrier बेसिकली एक कैरियर हो गया, एक आपको इस तरह का यहां पर मिलेगा कैरियर, और उसके ऊपर आप मिलिट्री एयरक्राफ्ट रख के ले जा सकते हैं डीप शोर्स में। मतलब कभी जरूरत पड़ा तो हम लोग डीप शोर्स में अगर indian navy लड़ रही है तो वहां पर एयरक्राफ्ट के थ्रू हम लोग भी यहां पर लड़ सकते हैं। एयरक्राफ्ट को बीच समुद्र में ले जाके वहां के वहां से टेक ऑफ और लैंड करवा सकते हैं। इस पे आप और not only aircraft like helicopters भी आप लैंड करवा सकते हैं, हेलीकॉप्टर्स भी आप टेक ऑफ करवा सकते हैं। तो what is this aircraft carrier, क्या होता है? ये एक तरह का, ये एक तरह का शिप है, ठीक है, ये एक तरह का शिप है और एक्चुअली जो मिलिट्री एयरक्राफ्ट को कैरी करता है, जो टेक ऑफ और वहां से लैंड कर सकता है, ठीक है, इस लंबे से लॉन्ग से एरिया पे टेक ऑफ और लैंड कर सकता है। सिंपल सी भाषा में एक हम कह सकते हैं कि यार ये हमारी आर्म्ड फोर्सेस को स्ट्रांग कर रहा है, मिलिट्री एयरक्राफ्ट है, हवा एयर ऑपरेशंस में हमारा कंट्रोल बढ़ेगा और नेवी के थ्रू हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये एक बहुत डेडली कॉम्बिनेशन हो जाता है। ये आप देखिए इस तरह का एक आपको मैं ये क्लिपिंग दिखा रहा हूं कैसे ये यहां पर टेक ऑफ करने जा रहा है, ठीक है, ये देख सकते हैं आप, और इस तरह से देखिए यहां पर ये टेक ऑफ कर गया, ठीक है। समझेंगे कि ये एक्चुअली क्या है, किसने बनाया है। देखिए इसको डिजाइन किया गया है, इसको बनाया है किसने, कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ने, and it is designed by Warships Design Bureau, Warships Design Bureau, ठीक है। और बनाया किसने, manufactured by Cochin Shipyard Limited. Cochin Shipyard Limited Ministry of Shipping के अंदर आता है, Ministry of Ports Shipping and Waterways के अंदर आता है। और हमारे INS Vikrant ने अपने सारे सी ट्रायल्स कंप्लीट कर लिए हैं, फाइनल फेज से पूरा उसने ट्रायल्स वायल्स जितने थे सब कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है, और इसलिए अब फाइनली इसको आज कमीशन कर लिया गया है, ठीक है। Why is it important for India to have an aircraft carrier? क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? क्योंकि देखिए हमारे जो एयर ऑपरेशंस होते हैं उसमें हम डोमिनेट कर सकें, समुंदर के बीच में एयर ऑपरेशंस के हम डोमिनेट कर सकें, इसलिए होता है। साथ में इसको ब्लू वाटर नेवी भी कहा जाता है, है ना, इसको ब्लू वाटर नेवी भी कहा जाएगा। ब्लू वाटर आप समझ सकते हैं पानी को रेफर किया जा रहा है, तो ब्लू वाटर नेवी, जब आप इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर्स को ले जाओगे, कभी जरूरत पड़ा एयर स्ट्राइक्स करने का बीच समुंदर में, तो वो भी पॉसिबिलिटी हो पाएगी, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ध्यान रखिएगा सिर्फ पांच से छह देश हैं पूरे विश्व में जो इस तरह की कैपेबिलिटीज रखते हैं, इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर्स को रखते हैं, ठीक है।
अब जनरली जब ये aircraft carrier है, ये एक लीड होता है, एक बैटल के अंदर, एक ग्रुप के अंदर ये लीड करता है पूरी आपकी सेना को, ठीक है। अब चूंकि इतना इंपॉर्टेंट होता है, एयरक्राफ्ट को कैरी करके ले जा रहा होता है, इसलिए इसको एस्कॉर्ट किया जाता है various other other helicopters and अलग अलग चीजों से, जैसे मिसाइल क्रूजर्स इसको एस्कॉर्ट करते हैं, डिस्ट्रॉयर्स होते हैं बगल में, सप्लाई शिप्स, फ्रिगेट्स, है ना, ये सबमरीन्स, ये सब इसको एस्कॉर्ट करते हैं, तभी आगे aircraft carrier आगे बढ़ता है। Why is it a big deal? मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, बिग डील इसलिए है क्योंकि पूरे विश्व में सिर्फ पांच से छह देश ही हैं ऐसे जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स अपने मैन्युफैक्चर कर पा रहे हैं, ठीक है। इंडिया की बात भी करें तो हमारे पास पहले था, हमारे पास पहले ऑब्वियसली था, जैसे जिसको हम बोलते हैं आईएनएस विक्रमादित्य, लेकिन ये आईएनएस विक्रमादित्य हमने रशिया से लिया हुआ था, है ना। ये उस वक्त का एडमिरल, उसका नाम था एडमिरल गॉर्शकोव, ठीक है, वहां से इसका ओरिजिन है, एडमिरल गॉर्शकोव का ओरिजिन ही है, और फिर वो आईएनएस विक्रमादित्य इंडिया में उसका नाम पड़ जाता है, ठीक है। तो हम पहले जो इस्तेमाल करते थे वो रशिया का था, it was not indigenously built. फायदा क्या होता है इंडिजिनसली बिल्ट का? एक फायदा तो ये होता है, सबसे बड़ा फायदा होगा वो ये कि भाई दूसरे कंट्रीज को हमारी फोर्सेस, हमारी ताकत के बारे में अंदाजा नहीं होता है। अगर हम किसी दूसरे कंट्री से ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने एस फोर हंड्रेड रशिया से ले लिया, तो एस फोर हंड्रेड के सारे फीचर्स के बारे में रशिया जानता है, इसका मतलब उनको पता रहेगा कि इंडिया के पास क्या क्या कैपेबिलिटीज हैं। अगर वही चीज हम इंडिजिनसली बनाएंगे तो Russia will not be aware कि हमारे पास क्या क्या कैपेबिलिटीज हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए यहां पर एक बहुत हाई डिमांड थी इस चीज की। आईएनएस विक्रमादित्य हमारा ओनली इकलौता अभी तक का aircraft carrier था, लेकिन अब हमारा INS Vikrant indigenously grown second aircraft carrier भी हो चुका है, ठीक है। तस्वीरें आपको दिखा देता हूं, ये देखिए किस तरह से लंबा सा ये फीचर है, ये आप पूरा देख सकते हैं, है ना। और फोटोज देखिए आपकी, ये जो आप देख रहे हैं ना, देखिए यहां पर आके ये उठा हुआ है, ये ऐसे आके उठा हुआ है, इसको एक फीचर बोलते हैं। ये आईएनएस विक्रांत का एक फीचर है जिसको बोलते हैं स्की, स्की जंपिंग, ठीक है ना, स्की जंपिंग मैं भी आपको बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। ये देखिए आप, आप यहां पर इसमें मिसाइल्स भी कैरी करके ले जा रहे हैं, कुछ कुछ चीजें आप वेपन्स बहुत सारे कैरी कर सकते हैं, हेलीकॉप्टर्स भी इसके ऊपर ले जा सकते हैं, तो कई सारे वेपन्स। देखिए इतना खूबसूरत भी लग रहा है, रात का सीन है ये, ये देखिए आप, है ना। तो ये सब चीजें इसके साथ एड ऑन होती हैं। अब इंडिया के पहले दो अर्लियर कैरियर्स थे, पहले दो कैरियर्स थे, ठीक है, और उनका ओरिजिन ब्रिटिश ओरिजिन था, ठीक है। किसका किसका और क्या ओरिजिन था? एक था एचएमएस हरक्यूलिस जिसको हम लोग ये विक्रांत रेफर कर रहे थे, ठीक है। एक एचएमएस हर्न्स जो हम लोग का आईएनएस विराट हुआ करता था, इनको 1961 में कमीशन किया गया था, इसको जाके 1987 में कमीशन किया गया था। ये विक्रांत जो उस वक्त वाला विक्रांत था, इसलिए आज के इस विक्रांत का नाम आईएनएस विक्रांत रखा जा रहा है, ठीक है ना, क्योंकि वो वाला उस वक्त वाला विक्रांत था वो, ठीक है। ये विक्रांत ने 1971 की पाकिस्तानी वॉर में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था और पाकिस्तानी फोर्सेस को एस्केप करने से रोक लिया था, ठीक है। बहुत बुरी तरह हार हुई थी वहां पाकिस्तानी फोर्सेस की, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। 1961 में इसको कमीशन किया गया और फिर उसके बाद 35 साल की सर्विस के बाद, 35 इयर्स ऑफ सर्विस के बाद इसको हटा दिया गया, डीकमीशन कर दिया गया था, ठीक है। अब हमारे पास फाइनली ये नया वाला आईएनएस विक्रांत है, ये हमारा खुद का इंडिजिनसली बनाया हुआ है ये aircraft carrier, ठीक है। अब ये जिसके फीचर्स हैं, 62 मीटर्स का इसका विड्थ आपको देखने को मिलेगा। अब अपार्ट फ्रॉम that लगभग ये पहले का आर्टिकल है जहां 40,000 टन लिखा था, लेकिन ये 45,000 का आईएनएस एयरक्राफ्ट का, इस, इस INS Vikrant का वेट है बीस हजार करोड़ रुपए में बनाया गया है। 59 मीटर्स की इसकी हाइट आपको देखने को मिलेगी, 59 मीटर्स की हाइट अप्रॉक्सीमेटली होगी। 14 डेक्स मिलेंगे। लेंथ देखिए यहां से लेकर यहां तक जाएंगे आप तो आपको लेंथ 260 मीटर्स, 262 मीटर्स की अप्रॉक्सीमेटली मिलेगी, ठीक है। इतने सारे वेपन्स आप इसमें ले जा सकते हैं, जैसे मिग 29 एयरक्राफ्ट भी इससे टेक ऑफ कर सकता है, Kamov 31 early air warning system भी इससे, इसको यहाँ इससे यूज हो सकता है। तो ये सब चीजें भी हैं यहाँ पर जो इस पर्टिकुलर aircraft carrier पे हम ले जा सकते हैं, इस पे कैरी हो सकता है, इसलिए इसको कैरियर बोलते हैं। और aircraft carrier क्योंकि अलग-अलग प्रकार के एयरक्राफ्ट को भी आप यहाँ पर कैरी करके ले जा सकते हैं। I hope ये क्लियर हो रहा है। तो क्या-क्या इंडिजिनस कंपोनेंट्स हैं टोटल इस पर्टिकुलर विक्रांत के अंदर, INS Vikrant के अंदर 76% ऑफ द कंपोनेंट्स इंडिजिनसली यूज किए गए हैं, इंडिजिनसली बने हुए हैं 76%, ठीक है ना। The indigenous content of the project is 76%। अब इसमें आप देखोगे तो आपको 23,000 टन के जो स्टील मिलेंगे इंडिया के हैं, है ना। 25,000 किलोमीटर का आपको इलेक्ट्रिक केबल्स, 180 किलोमीटर के, 150 किलोमीटर इनफैक्ट आपको पाइप्स मिलेंगे, 2000 वॉल्स मिलेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट आपको बहुत सारे galley equipments, air conditioning, refrigeration plant लगे हुए हैं, रिजिड हल बोट्स लगे हुए हैं। ये सारी चीजें जो है इस INS Vikrant के अंदर लगा हुआ है। अब ऑफिशियल्स के हिसाब से बताया गया है कि बहुत सारे छोटे मंझौले एमएसएमईज, ठीक है, जो सूक्ष्म लघु और मध्यम वर्गीय उद्योग होते हैं, एंटरप्राइजेस होते हैं, वो इसके कंस्ट्रक्शन में इन्वॉल्व थे, मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व थे। अपार्ट फ्रॉम दैट बड़ी बड़ी कुछ इंडस्ट्रीज थी, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, जैसे कि बीईएल, बीएचईएल, है ना, बीएचईएल, जीआरएसई, ये सब भी इसके मैन्युफैक्चरिंग में, इस इंडस्ट्री, इस मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में इन्वॉल्व थी। इंडियन इंडस्ट्रियल हाउसेज, ये सब जो है वो इस INS Vikrant के मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व थे। Now what weapons, क्या क्या वेपन्स इसमें इस्तेमाल हुए बता देता हूं। देखो ये आप कंपेयर कर सकते हो आईएनएस विक्रमादित्य से। INS Vikramaditya जो लगभग साढ़े चौवालीस हजार के टन का है, वेट का है, ये आपको विक्रांत पैंतालीस हजार टन के आसपास मिल रहा है। अपार्ट फ्रॉम दैट आप देखिए कि ये 34 aircraft carrier कैरी कर सकता था INS Vikrant. हमारा आईएनएस विक्रमादित्य 34 कैरियर्स को ले जा सकता है, कैरी कर सकता है। INS Vikrant भी 30 कैरियर्स को, aircraft carrier को भी कैरी कर सकता है। अपार्ट फ्रॉम दैट दो बहुत ही इंपॉर्टेंट अच्छे फीचर है इसके अंदर। एक है क्या, जिसको बोलते हैं स्टोबार। क्या बोलते हैं? STOBAR. What is this? Short take off but arrested recovery. Now what is this short take off? मतलब जब aircraft carrier टेक ऑफ कर रहा है तो बहुत ही कम रन में टेक ऑफ कर सकता है। और वो कैसे पॉसिबल है? वो पॉसिबल है स्की जंपिंग की वजह से। वो कैसे पॉसिबल है? स्की जंपिंग की वजह से, है ना। ज्यादा आपको लंबा रन नहीं लेना है, शॉर्ट टेक ऑफ होगा और अरेस्टेड रिकवरी। अब चूंकि इतना बड़ा एरिया तो है नहीं, क्योंकि आपने देखा होगा डोमेस्टिक एयरपोर्ट से भी जब एयरक्राफ्ट लैंड करता है तो उसके बाद बहुत लंबा देर तक दौड़ता है, दौड़ता जाता है, या टेक ऑफ भी करता है तो बहुत लंबा देर तक दौड़ता है, फिर टेक ऑफ करता है। जब लैंड करता है तो उसके बाद बहुत देर तक दौड़ता रहता है। बट यहां पर चूंकि टू 62 मीटर्स का ही खाली वो एयरक्राफ्ट है, तो कैसे टेक ऑफ करेगा इतने छोटे से स्पैन में या कैसे लैंड करेगा, उस टेक्नोलॉजी को बोलते हैं STOBAR technology. What is that? That is short take off, ठीक है, शॉर्ट टेक ऑफ मतलब कम डिस्टेंस में रन करके भी उड़ सकता है, और अरेस्टेड रिकवरी होती है। क्या होता है ये फीचर्स, चलिए यहां पर बताते हैं। इसमें कितने अरेस्टेड रिकवरी है? तीन अरेस्टेड रिकवरीज हैं। क्या होते हैं देखिए, पहले आपको बताता हूं कि ये ये आप देख रहे हैं, ये इसकी स्की जंपिंग है, ठीक है ना, ये इसका फीचर है स्की जंप का। कैसे स्की जंप दिख रहा है आपको? देखिए यहां पर ये aircraft carrier ऐसे आके फिर ऊपर की तरफ उठा हुआ है, तो ये हेल्प करता है उसको टेक ऑफ करने में, ठीक है ना। एक तो टेक ऑफ करने की ये मदद होती है, ये हो गया आपका स्की जंपिंग, ये हो गया आपका स्की जंप, ठीक है, एक चीज तो ये हो गया स्की जंप। फिर उसके बाद देखिए ये आपको दिख रहा है, this is arrested, this is arrested recovery. क्या हो रहा है अरेस्टेड रिकवरी में? देखिए जब ये प्लेन लैंड कर रहा है, aircraft carrier, ये आपका एयरक्राफ्ट लैंड कर रहा है, तो देखिए यहां पर क्या होता है, इस तरह की यहां ये चीजें लगी हुई हैं, ठीक है, और यहां पर आपको दिख रहा है ये सिस्टम लगा है, यहां पर वायर जैसे होंगे, वायर लगे होंगे, ठीक है, उसमें ये इस पूरे एक तरह का एक डिजाइन होता है, उसमें ये वायर फंस जाता है। कैसे फंसता है देखिए जरा एक बार ये देख लीजिए, ये पिक्चर देख लीजिए आप, ये देखिए ये aircraft carrier से निकला इस तरह से, ये ये दिख रहा है आपको, और ये आपको दिख रहा है वायर, ये आपको दिख रहा है वायर, तो ये वायर यहां पर रुक जाएगा और रुकने से क्या होगा, स्पीड इसकी स्लो डाउन हो जाएगी। ये है इसका स्टोबार टेक्नोलॉजी। आई होप आपको स्टोबार समझ में आ गया होगा। स्की जंपिंग और ये अरेस्टेड रिकवरी, इस तरह के तीन अरेस्टेड रिकवरी इसके अंदर लगे हुए हैं। ये इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, ठीक है। तो indian navy क्या अपनी और भी चीजें यहां पर बनाने वाला, और भी एयरक्राफ्ट बनाएगा? बिल्कुल बनाएगा। इंडिया अपने थर्ड aircraft carrier को भी ढूंढ रहा है, यानी उसके लिए भी ग्रीन सिग्नल ढूंढ रहा है। थर्ड इसलिए क्योंकि एक आईएनएस विक्रमादित्य हो गया, एक हमारा पहला इंडिजिनसली ग्रोन आईएसी वन हो गया, ठीक है, और अब ये तीसरा बनाने की बात हो रही है, इसका नाम प्रपोज किया गया है, ठीक है, प्रपोज कैरियर है INS Vishal. INS Vishal, and let me tell you, INS Vishal पैंसठ हजार टन का होने वाला है, जो कि IAC one that is indigenous aircraft one से भी बड़ा होगा और आईएनएस विक्रमादित्य से भी भारी होगा। तो ये बहुत ही बड़ा एयरक्राफ्ट यहां पर कैरियर बनने वाला है। अब मैंने आपको बताया था कि क्या एक नेवल एनसाइन भी अनवील किया जाएगा जिसका नाम है निशान। अभी नेवल एनसाइन क्या होता है, देखिए नेवल एनसाइन बेसिकली ये एक तरह का फ्लैग होता है जो आपको शिप्स पे लगा हुआ मिलता है, ठीक है ना। मैं आपको पहले फोटो दिखाता हूं कैसा फ्लैग लगा हुआ है, ठीक है। ये फ्लैग इंडिया की अभी इस एयरक्राफ्ट की बात करेंगे तो इस तरह का है, ठीक, व्हाइट बैकग्राउंड है, व्हाइट बैकग्राउंड पे रेड कलर का क्रॉस है, ठीक है, ऐसा मत समझिएगा आपको इंग्लैंड इंग्लैंड का मैप झंडा देखने लगे। ये व्हाइट बैकग्राउंड है, व्हाइट बैकग्राउंड पर रेड कलर का क्रॉस है, उस पर लिखा हुआ है सत्यमेव जयते और इंडिया का फ्लैग आपको एक कॉर्नर पे दिख रहा है, ठीक है ना, ये कॉर्नर पे दिखेगा। ये होते हैं नेवल एनसाइंस, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये चीज। अभी इसको अब यहां पर निशान लॉन्च किया जाएगा, एक नया नेवल एनसाइन लॉन्च कर रहे हैं निशान, ठीक है ना, निशान लॉन्च कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये चीज हो गया। The current Indian naval ensign अभी जो मैंने आपको दिखाया वो सेंट जॉर्जेस क्रॉस की तरह है, ठीक है ना, consist of a Saint George's cross जिसमें रेड क्रॉस है with a white background as I just told you, और हमारा जो ट्राई कलर है, हमारा जो इंडियन फ्लैग है वो एक कॉर्नर पे आपको राइट कॉर्नर पे मिल जाएगा, वन ऑफ इट्स कॉर्नर में मिलेगा। तो I hope आपको ये नेवल एनसाइन क्लियर हो गया होगा। अब इसके ऊपर विक्रांत विक्रांत के ऊपर आपको एक एक ऋग्वेद का एक श्लोक भी मिलेगा, एक हिम भी मिलेगा, ठीक है। ये फ्रेज ऋग्वेद से लिया गया है, ये आप देखिए यहां पर लिखा हुआ है जयमा जय जयमा साम युद्धि सप्रुधा, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जो हमसे लड़ेगा हम उसे कॉन्कर कर लेंगे, we conquer those who fight with us in the war, right. इसके अलावा साथ में इस INS Vikrant पे हमारा एक जो नंबर पड़े होते हैं शिप्स के ऊपर, क्या बोलते हैं इसको? उसको बोलते हैं पीनेंट नंबर। क्या बोलते हैं? पीनेंट नंबर। तो वहां पर पीनेंट नंबर शिप के ऊपर लगा रहेगा आर वन वन, aircraft carrier पर लगाएगा आर वन वन। कैसे होते हैं देखिए, आपने देखा ही होगा इस तरह का, ये तो मैंने अलग शिप का लगाया हुआ है, लेकिन ऐसे नंबर्स लिखे रहते हैं। तो INS Vikrant पे भी आर वन वन रिटेन रहेगा जो पहले वाले विक्रांत पे था। आई होप ये भी आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो ये है पूरा चीज इंफॉर्मेशन INS Vikrant के बारे में। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। Do let me know in the comment section कैसा लगा आपको ये हिंदुस्तान का इंडिजिनसली aircraft carrier, कितनी हमारी क्षमताएं बढ़ने वाली हैं इससे। Do let me know, I would genuinely like to know your comments, ठीक है। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।